इस कोरोना ने मार्च से हम लोगों का जीना दुखी करके रखा है पुरे देश भर में इस वज़े से लॉकडाउन लगा हुआ है लॉकडाउन तो थीक है लेकिन एक दूसरी चीज भी है जिससे शायद लोग अब थक भी चुके हैं लेकिन अब इतने दिन हो गए है कि हमारे इंचरिया का हिस्सा ही बन गया है यहाँ पर हम बात कर रहे हैं फोन की कॉलर ट्यून की जी हाँ जब से कोरोना का कहर चाया है और लॉकडाउन लगा हुआ है तब से ही फोन लगाने पर कोविड-19 से बचा संबंदी एक कॉलर ट्यून बज़ती है चाहे आप किसी को भी फो पहले यह कॉलर ट्यून आपको दो बार सनाई दें इसके बाद आपका कोल कनेक्ट होता है शुरु शुरु में स्टार्ट अकरकार गवर्मेंट ने इस इसे सब की कॉलर ट्यून क्यों बना दिया लेकिन अब सब इसके आदी हो चुके हैं यह हमारी सरक्षा के लिहाद से द जसलीन भल्ला की 2010 से वोईज ओवर की दनिया में काम कर रही जसलीन भल्ला अब तक कई सारे बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स पर काम कर चुकी है जसलीन की आवाज पहले भी कई सरकारी और गयर सरकारी प्रोजेक्ट में आ चुकी है जिनमें आगनवाडी, रेलवे और एलाइस शामिल है लेकिन बात की जाए कोरोना कॉलर ट्यून की तो एक प्रोड़क्शन हाउस ने जसलीन को ये ओफर किया जसलीन को पता नहीं था कि ये एक सोशल मैसेज है और आगे जाकर ये लोगों की कॉलर ट्यून में तबदील हो जाएगा जब जसलीन ने काम किया और उसके बाद उनकी आवाज लोगों की कॉलर ट्यून बनने के बाद उन्हें मिले जुले से रिस्पॉंस देखने को मिले कोई उनकी आवास की तारीफ करता हुआ नजर आया तो कुछ लोग ये भी कहते हुए नजर आये कि तुम्हारी आवास सुन सुनकर अब हम बोर हो गए है खुद जसलीन भी फोन पर अपनी आवास सुनकर कभी-कभी थोड़ा सा अजीब महसूस करती होंगी लेकिन जसलीन को इस बात की खुशी भी होगी कि वो संकट के समय में अपने देश के लिए कुछ काम कर पाई जसलीन एक कॉलर ट्यून के साथ-साथ कई और और आडियो के लिए भी काम कर चुकी है जिन में कोरोना वाइरस के लिए के काम भी शामिल है उन्हें अपने काम से बहुत खुशी है और उन्हें गर्व है कि वो देश के लिए कुछ कर पाई है लोग भी उनकी तारीफ करते हैं उन्हें मैसेज करके उन्हें कॉल करके बधाईयां देते हैं कि वो देश के लिए अच्छा काम कर रही है कोरोना को लिकर जसलीन का मानना है कि ये गंभीर बिमारी है और इससे सतरक रहना ही हमारे लिए अच्छा है समय और परिस्थती इंसान को हर सिच्विशन के लिए तयार रखती है और ऐसा ही कुछ वाद जसलीन के साथ उन्होंने शायद कभी सोचा भी नहीं होगा कि देश में इतना बड़ा संकट खड़ा होगा और इस संकट के समय में वो देश के लिए एक जरूरी काम कर पाएंगी इसलिए कहा जाता है कि इंसान का कर्म पहले ही तय हो जाता है कि उसे क्या करना है जैसे कि जसलीन ने किया